नमस्कार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है। हिंदी पंचांग के अनुसार आने वाले 10 जून को शनी जैनती है। जेस्ट मास्क या मावश्या को शनी देव का जन्म हुआ था। शनी देव के पिता सूर्य और माता च्छाया हैं। जोतिश के अनुसार सभी नौग रहों में शनी देव को न्याया धीश का दरजा प्राप्त है। शनी देव को या उपादी महादेव ने दी है। शनी देव कर्मों का फल देते हैं अच्छे का अच्छा फल और बुरे कर्म करने पर बुरा फल। मानेता के अनुसार हनुमान भक्तों को शनी देव कभी भी परेशान नहीं करते हैं शनी देव की क्रपा से व्यक्ति की सभी मनों कामनाय पूर्ण हो जाती हैं इस शनी जैन्ती पर किस प्रकार से शनी देव की पूजा की जाए चलिए आपको बताते हैं शनी जन्ती के दिन ब्रम्होर्त में उटकर नित कर्म से निपटकर शुदोहों इसनान के बाद स्वच वस्तर धारन करें फिर हाथ में जले कर शनी देव की पूजा और वरत का संकल पलें एक चौकी पर काला वस्तर बिचा कर उस पर एक सुपारी रख कर उसके दोनों तरफ त पूजन के बाद शनी मंतर का कम से कमेक माला जब भी करना चाहिए माला जपने के पश्चा सनी चालीश सा का पाट करें और शनी महराज की आरती भी करें शनी देव की पूजा के दिन सुर्योदे से पहले शरीर पर तेल मालिश कर इसनान करना चाहिए शनी पूजा के साथ सा थनुमान जी की भी पूजा जरूर करनी चाहिए शनी जैंतिया शनी पूजा के दिन ब्रह्मचर का पालन करना चाहिए इस दिन यात्रा नहीं करनी चाहिए किसी जरूरत मंद गरीव यक्ति को तेल में बने खाद्य पदार्थों का सेवन करवाना चाहिए गाए और कुटों को भी तेल में बने पदार्थ खिलाने चाहिए बुजर्गवा जरूरत मंदो की सेवा वा सहायता करनी चाहिए